Dear Student, UPP के सेकंड शिफ्ट का 23/8/2024 के सेकंड शिफ्ट का पेपर हम आप लोगों को जीएस का पार्ट पूरा प्रोवाइड करा रहे हैं। और ये भी पेपर एक तरीके से मतलब ज़्यादा इजी नहीं कह सकते, ज़्यादा कठिन नहीं कह सकते, एक तरीके से ये बीच का ही पेपर माना जा सकता है। और इस पेपर में जैसे पिछले पेपर में पुस्तक लेखक का नाम ख़त्म कर दिया, उसके बाद से इस पेपर में आपका एक दिवस से क्वेश्चन ख़त्म कर दिया। तो ये मत सोचिए, अभी मैंने पहले ही शिफ्ट में बताया कि पेपर जो है वो क्या होता रहेगा, ये मॉडिफाई होता रहेगा। तो आप लोग पहले पेपर दूसरे पेपर को आधार मान करके अपनी योजना परियोजना को पूर्ण रूप से इसके ऊपर डिपेंड होकर के अपनी तैयारी ना करें। जो भी करना है इससे ऊपर हट करके ही, क्योंकि परीक्षा है और ये कभी भी किसी प्रकार के क्वेश्चन को पूछ सकता है। तो Dear Student, आइए हम लोग शुरू करते हैं। आपका पहला क्वेश्चन है कि व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि का उद्देश्य क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बी, परमाणु हथियारों के उत्पादन पर प्रतिबंध लगाना। दूसरा क्वेश्चन आता है कि अर्जुन पुरस्कार किस क्षेत्र के उपलब्धियों के लिए प्रदान किया जाता है? तो अर्जुन पुरस्कार आपका खेल के क्षेत्र में दिया जाने वाला पुरस्कार है। अब अगले क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं और अगला क्वेश्चन है कि आपका अर्जुन पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार दूसरा क्वेश्चन हो ही गया। अब तीसरे क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं और तीसरा क्वेश्चन है आपका इंडिया विंस फ्रीडम किसकी आत्मकथा है? तो आपका अबुल कलाम आज़ाद की आत्मकथा है। अगला क्वेश्चन कि 2016 के विमुद्रीकरण के बाद आरबीआई को कितने प्रतिशत 500 और 1000 रुपए के नोट प्राप्त हुए? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा 98.96 प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ तिरानवे में मानवाधिकार पर विश्व सम्मेलन ने अपनाया, मतलब हेलसिंकी घोषणा को अपनाया कि एम्स्टर्डम को अपनाया कि हेलसिंकी और एम्स्टर्डम दोनों को अपनाया कि वियना घोषणा? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका वियना घोषणा। अगला क्वेश्चन कि यूडीएचआर मानव अधिकारों का सार्वभौम घोषणा का कौन सा अनुच्छेद उत्पीड़न से शरण लेने के अधिकार की गारंटी प्रदान करता है? तो अनुच्छेद 14। अब अगले क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं कि एनपीए का पूर्ण रूप क्या है? एनपीए का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका non performing asset, non performing asset यानी कि गैर निष्पादित परिसंपत्तियां। अगले क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में सोरा नृत्य मनाया जाता है? तो उत्तर प्रदेश के ललितपुर जिले में सोरा नृत्य का आयोजन किया जाता है। अगला क्वेश्चन कि किस संवैधानिक संशोधन ने लोकसभा और राज्य विधानसभाओं के अनुसूचित जातियों और जनजातियों के सीटों के आरक्षण को बढ़ाया? तो आंसर हो जाएगा आपका 79वां संशोधन।
अगला क्वेश्चन कि लोकटक झील भारत के किस राज्य में स्थित है? तो लोकटक झील आपका मणिपुर राज्य में स्थित है। अब अगले क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं कि प्रस्तावना या उद्देशिका में राष्ट्र की एकता और अखंडता शब्दों का उद्देश्य किस मौलिक सिद्धांत को बढ़ावा देता है? तो ये बंधुता या भाईचारे को बढ़ावा देता है। अगला क्वेश्चन कि दर्शकों के साथ संवाद करने के लिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के रणनीतिक उपयोग के लिए क्या शब्द है? तो इसका हो जाएगा ऑनलाइन चैटिंग या ऑनलाइन बातचीत। अगला क्वेश्चन कि भूटान की राजधानी क्या है? तो भूटान की राजधानी आपका थिम्पू है। चौदहवें क्वेश्चन पे कि भारत का सबसे लंबा नदी पुल कौन सा है? तो भारत का सबसे लंबा नदी पुल जो है आपका भूपेन हजारिका सेतु है। अगला क्वेश्चन कि सरकार ने किसान क्रेडिट कार्ड योजना कब पेश किया? तो इसका आंसर हो जाएगा अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे। सोलहवां क्वेश्चन कि भारत और वियतनाम के बीच साझेदारी से उसके क्षेत्रीय सुरक्षा परिदृश्य में किस प्रकार का परिवर्तन आएगा? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा, इसका आंसर आपका सी, संयुक्त परमाणु कार्यक्रम का माध्यम। सी ना होकर के डी होगा। सोलहवां का आंसर क्या होगा? डी, रक्षा सहयोग और समुद्री सुरक्षा को बढ़ाकर। सत्रहवां क्वेश्चन आता है कि एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम, एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम जो इंटरनेट के माध्यम से आने वाले सभी डाटा को फिल्टर करता है उसे क्या कहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका एंटीवायरस। अगला क्वेश्चन कि 14 सितंबर को किस रूप में मनाया जाता है? तो 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन कि भारत माला परियोजना किससे संबंधित है? तो भारत माला परियोजना आपका सड़क मार्ग से संबंधित है। बीसवें क्वेश्चन पे आते हैं कि वैश्विक आतंकवाद विरोधी प्रयासों के समन्वय के लिए किस संगठन को जिम्मेदार माना जाता है? तो आंसर हो जाएगा आपका UNCCT। थोड़ा सा आप लोग इस पे गौर करिएगा कि जो भी ऑप्शन दे रहा है उसमें से दो दो तीन तीन ऑप्शन उस क्वेश्चन से रिलेटेड बिल्कुल है ही नहीं। जैसे विश्व बैंक है तो विश्व बैंक जो है वो आर्थिक मदद प्रदान करता है। इंटरपोल का मतलब इंटरनेशनल पुलिस हो गया। नाटो जो है वो नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी है, जो एक तरीके से आपका हमने इसको पढ़ाया हुआ है नाटो के संबंध में, और ये नाटो जो है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन के रूप में इसको जाना जाता है। जबकि यूएन यानी कि विश्व बैंक भी आपका ऑप्शन से हटा देंगे, इंटरपोल भी हटा देंगे, और बच गया नाटो और यूएनसीसीटी। तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा? यूएनसीसीटी।
अगला क्वेश्चन कि दूध उत्पादक ब्रेड आदि वस्तुओं पर जीएसटी दर क्या है? तो ब्रेड तथा दूध उत्पादक वस्तुओं पर जो जीएसटी दर लगाया गया है वो आपका पाँच प्रतिशत लगाया गया है। अगला क्वेश्चन कि चंद्रमा पर नासा के मानव युक्त लैंडिंग मिशन को क्या नाम दिया गया जो 2024-25 तक पूरी होने की संभावना है? तो इसका आंसर हो जाएगा आर्टिमिस, आर्टिमिस। अगला क्वेश्चन कि अंतर्राष्ट्रीय थर्मोन्यूक्लियर प्रायोगिक रिएक्टर परियोजना के उद्देश्य निम्नलिखित में व्यवहारिकता को प्रदर्शित करता है। तो इसका आपका आंसर हो जाएगा बी, ऊर्जा उत्पादन के लिए परमाणु विखंडन। अगला क्वेश्चन कि जून 2024 तक लोकसभा में विपक्ष का नेता कौन था? तो आंसर हो जाएगा आपका राहुल गांधी। अगला क्वेश्चन कि तुगलकनामा पुस्तक का लेखक कौन है? तो तुगलकनामा पुस्तक का लेखक जो है वो आपका अमीर खुसरो। अगला क्वेश्चन कि अंतर्राष्ट्रीय अक्षय ऊर्जा एजेंसी क्या करती है? छब्बीसवां क्वेश्चन है, तो इसका आंसर हो जाएगा अक्षय नवीनीकरण ऊर्जा को उपयोग में बढ़ावा देती है। अगला क्वेश्चन, भारतीय जीएसटी में निम्नलिखित में किस प्रकार का कर प्रस्तुत किया जाता है? तो आंसर हो जाएगा आपका सेवा कर, जैसा कि इसका नाम ही है GST, goods and service tax. तो आयकर है नहीं, संपत्ति कर है नहीं, धन कर है नहीं, तो ये सर्विस टैक्स के रूप में कर प्रस्तुत करता है। निम्नलिखित में पहली बार बुनियादी शिक्षा का विचार किसने प्रतिपादित किया? तो आंसर हो जाएगा आपका महात्मा गांधी। अगला क्वेश्चन कि 2020-21 में कौन सा राज्य मसालों के लिए उत्पादक में प्रथम स्थान था? तो प्रथम स्थान में आपका आ जाएगा मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन, इस पे 2020-21 का पूछ रहा है, ध्यान दीजिएगा। तो 2020-21 में प्रमुख उत्पादक आपका एमपी ही था। अगला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में कौन सा त्यौहार भारत के प्रकाश के त्यौहार के रूप में मनाया जाता है? कौन सा त्यौहार प्रकाश के त्यौहार के रूप में मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका दीपावली। अगला, सबसे कम लिंगानुपात वाला भारतीय राज्य कौन सा है? तो आंसर हो जाएगा हरियाणा। अगला क्वेश्चन, 2021 में इंस्टाग्राम को इंटरनेट पर दुनिया का सबसे अधिक इस्तेमाल किया जाने वाला सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में स्थान दिया गया, पहला। अगला क्वेश्चन कि बायोमेट्रिक प्रौद्योगिकी के एकीकरण भारत के आंतरिक सुरक्षा ढांचे को कैसे बढ़ाता है? तो आंसर हो जाएगा आपका पहचान और सत्यापन क्रियाओं का सुधार करके। अगला क्वेश्चन कि 1928 में 1928 में बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्वकर्ता जो थे वो सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। अगला क्वेश्चन कि प्रथम life time disturbing the peace award का प्राप्तकर्ता कौन था? तो आंसर हो जाएगा आपका सलमान रुश्दी। छत्तीसवां क्वेश्चन कि जनसंख्या डी का घनत्व है, और जनसंख्या डी का जो घनत्व होता है वो आंसर हो जाएगा डी बराबर एन ऑब्लिक एस। अगला क्वेश्चन सैंतीसवां क्वेश्चन कि चीन ने तिब्बत पर आक्रमण कब किया? तो चीन ने तिब्बत पर आक्रमण 1950 में किया था। और अड़तीसवां क्वेश्चन कि निम्नलिखित में किस जीव को जल प्रदूषक का जैव संकेतक माना जाता है? तो आंसर हो जाएगा आपका मेढक। आपका शेर और जेबरा को तो ऐसे ही हटा दीजिए, बच गया केचुआ और मेढक। तो जल प्रदूषण का जैव संकेतक मेढक को माना जाता है। और तो इस तरीके से हमने आप लोगों को अड़तीसों क्वेश्चन सॉल्व करा दिया। अब मैं कल आप लोगों को जो 24 तारीख का फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट का पेपर होगा उसका भी आंसर की मैं लेकर के आऊँगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.